शहबाज शरीफ तीन रोज़ा दौरे पर आज सऊदी अरब पहुंच चुके हैं।
Both sides also emphasized the importance of dialogue between Pakistan and India to resolve outstanding issues, particularly the Kashmir issue. बाबा जी का ठुल्लू।
कि सऊदी अरेबिया ने कश्मीर पर पाकिस्तान को झटका दिया है, खुलकर लिया है भारत का पक्ष। नाउ
मुश्किल होता जा रहा है।
कश्मीर के मौकफ पे आप क्या कहेंगे जो सऊदी अरेबिया ने इंडिया का साथ दिया है? साफ नजर आ रहा है कि इस्लामी ममालिक का झुकाव जो है वो इंडिया की तरफ ज्यादा है पाकिस्तान की बजाय। यहाँ पे भी उन्होंने कहा कि ये इंडिया और पाकिस्तान का बायलेटरल इशू है, इसमें सऊदी अरेबिया कुछ नहीं कर सकता।
शहबाज शरीफ साहब पहले भी जब प्राइम मिनिस्टर बने थे तो वो सऊदी अरब गए थे, इससे पहले नवाज शरीफ साहब भी जब प्राइम मिनिस्टर बने थे तो देखें, पाकिस्तान के हुक्मरान ने सऊदी अरब क्यों जाते हैं?
पहला दौरा सऊदी अरब।
सऊदी अरब जो है कश्मीर में इंडिया को सपोर्ट कर रहा है और वो इंडिया को अपना ट्रेडिंग पार्टनर भी बनाता है, लेकिन पाकिस्तान को हमेशा एक ही गल्फ कंट्री से एक ऑर्डर मिलता है कि आप जाके ना अपने ताल्लुकात इंडिया से बेहतर करो।
कोई मसला जो उसको हल ना किया जा रहा हो तो उससे समझ आ जाना चाहिए कि ये मसला खुद पैदा किया हुआ है, उसको रखा हुआ है, जिंदा रखा हुआ है इस मसले को।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। दोस्तों, पाकिस्तान में नई सरकार बनाने के बाद पीएम शहबाज शरीफ सऊदी गए हैं। वहां जाकर उन्होंने सोचा कि कश्मीर मुद्दे पर सऊदी को अपनी तरफ किया जाए, लेकिन सऊदी के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान को जोरदार झटका देते हुए कहा कि कश्मीर का मुद्दा भारत और पाकिस्तान का आंतरिक मामला है और इस मुद्दे पर पाकिस्तान को भारत से ही बात करनी चाहिए और इसका कोई समाधान निकालना चाहिए। भिखारी पाकिस्तान कश्मीर का मुद्दा लेकर दुनिया के सामने जाता है और दुनिया उसको सीरियसली नहीं लेती और बोलती है कि आप इस बारे में इंडिया से बात करो। पाकिस्तान के हालात देख इनके प्रधानमंत्री किसी भी देश में जाएं तो इन्हें सभी लोग भिखारी की नज़र से ही देखते हैं, कहीं फिर अपने देश की भुखमरी के लिए हाथ फैलाकर पैसे ना मांगने लग जाएं। तो दूसरी तरफ भारत को सभी देश वर्ल्ड के उभरते हुए सुपर पावर की तरह देखते हैं। दोस्तों, अगर आपको भी भारतीय होने पर गर्व है तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखें और वीडियो को लाइक जरूर करें।
बात करेंगे कि क्या वजूहात है जी, सऊदी अरब जो है कश्मीर में इंडिया को सपोर्ट कर रहा है और वो इंडिया को अपना ट्रेडिंग पार्टनर भी बनाता है, लेकिन पाकिस्तान को हमेशा एक ही गल्फ कंट्री से एक ऑर्डर मिलता है कि आप जाके ना अपने ताल्लुकात इंडिया से बेहतर करो और अपने मसलों को खुद आपस में हल करो।
पहली बात तो ये इंडिया जो है इस टाइम कर रहा है तरक्की, और वो उसने डैम बना लिए, अपने मुल्क में काफ़ी तरक्की कर ली, तो वो उनसे भीख नहीं मांगता।
ठीक है।
और ये जाते हैं यहाँ पर जो वज़ीर आज़म बनता है वो उठ के कभी अमेरिका चला जाता है, कभी सऊदीया चला जाता है, इमदाद लेते हैं, खा जाते हैं, पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं करते।
हाँ। हाँ।
तो इन जैसों के लिए भी ऐसे ही होना है ना।
हम्म, हम्म।
अभी उन्होंने ये डिमांड रख दी है इंडिया के साथ दोस्ती करो, और ये दोस्ती कर रहे हैं, वो दोस्ती नहीं करना चाह रहा, और सऊदी अरब इनको इमदाद नहीं दे रहा।
हाँ। हाँ।
ये जगह इनकी कीवी इनके आगे आती हैं। जो वज़ीर आज़म बने, इमरान खान बना, उन्होंने भी जगह जगह जाके मांगा लिया, ये भी बने, इन्होंने भी जाके मांगा लिया, लेकिन अवाम के लिए कुछ नहीं किया।
अवाम आज भी भूखे मर रहे हैं, लोग सड़कों में फट्टे लगा रहे हैं, उनको फट्टे नहीं लगाने दे रहे।
हम्म।
राशन बांटना था, राशन ही लोगों को मिला।
हम्म।
जहाँ जहाँ गरीब आदमी फट्टे लगाता है उसके फट्टे उठवा देते हैं, उसको तो गरीब की रोटी छीन लेते हैं और बाद में ये जाते हैं इमदाद मांगने के लिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये है जो है वो इंडिया दोस्ती नहीं करेगा और ना सऊदी अरब इनको इमदाद देगा। अच्छी बात होना ही ऐसा चाहिए, सऊदी अरब ना इमदाद दे, क्योंकि इमदाद आती इनके जेबों में जाती है।
हम्म। हम्म।
पाकिस्तान तो को कुछ नहीं मिलता, पाकिस्तानी अवाम को कुछ नहीं मिलता।
सही। हाँ हाँ। सही। सर, इंडिया ने पाकिस्तान को आ, इतना पीछे छोड़ दिया है कि सियासी तौर पे अगर हम डिस्कशन करें तो इंडिया की बात तो सब सुन लेंगे, पाकिस्तान की बात कोई सुन ही नहीं रहा। कश्मीर एक दुनिया का मसला था, उसको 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 अब इंडिया और वो सारी दुनिया कहती है आपस में आप हल करो, हम कोई बात नहीं करना चाहते।
उसका टॉपिक ये है
तो सियासी तौर पर कितने वीक हो गए हम?
इनकी काफ़ी वीक हो गए हैं, वो यही वजूहात है, अपनी अवाम के साथ ये सही चलते नहीं है, तो इनकी कौन सुनेगा?
हाँ।
ये अवाम के साथ भी सुने ना, अवाम इतनी रोती पिटती उसकी तो सुनते नहीं है, अपनी सुनाने बाहर के मुल्क चले जाते हैं, तो फिर वो उनकी कहाँ सुनेंगे?
ये वजह भी है। हाँ। हम्म। हम्म।
ये अल्लाह ताला की।
हम्म।
इसी के साथ उन्होंने कश्मीर के मुद्दे पर बात करते हुए कहा कि आप यूएन में जो है कश्मीर के मसले पर हमारा साथ दें, लेकिन उन्होंने कहा कि ये कश्मीर का मसला इंडिया और पाकिस्तान का बायलेटरल इशू है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। सर, क्या कहना चाहेंगे शहबाज शरीफ के इस दौरे पर आप?
जी देखें, सबसे पहली बात यह कि आपके सवाल के दो हिस्से हैं। एक तो यह कि आपने पूछा कि जी उन्होंने हमें कर्जा देने से मना किया है, और सेकंड चीज़ आपने पूछी है कि जी वो है कि ये क्या वो हमें कश्मीर पे सपोर्ट करेंगे कि नहीं। तो आपके पहले सवाल का जवाब यह है कि देखिए अभी तक सिर्फ जो है ना मीडिया न्यूज़ है, अभी तक कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है। और आपको पता है कि सऊदीया ने हमेशा हमारा हर अच्छे बुरे वक्त में साथ दिया है कि अगर हम पीछे अनफॉर्चुनेटली अपने ही सर्कमस्टांसेस की वजह से सर्वाइव नहीं कर पा रहे और पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी भी हमारी चल रही है, और चूँकि आपको पता है हमारे यहाँ इदारों का अनड्यू भी जो है इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा होती है, उसकी वजह से हमारे मामला कभी संभल ही नहीं सके। लेकिन जब भी पाकिस्तान पे बुरा वक्त आया है, सऊदीया ने हमेशा पाकिस्तान का भाई हार्ट हार्टेड साथ दिया है। और अगर आज हम डिफ़ॉल्ट नहीं हुए हैं तो जहाँ हमारी लोकल लीडरशिप ने मेहनत की है, वहाँ पे उसके सबसे बड़ा रिसोर्स जो है वो सऊदीया और यूएई की इन्वेस्टमेंट और चाइना की इन्वेस्टमेंट इमदाद ही है, अदरवाइज़ आप नहीं <clears throat> सर्वाइव कर सकते थे। और <clears throat> अगर अभी भी उन्होंने ये कहा है कि जी, क्योंकि मुझे नहीं पता, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमारे मीडिया में न्यूज़ तो बस ऐसे ही चल जाती हैं कि अगर कोई ऑथेंटिक सोर्स है और ये सफारती ज़राए से पता चला कि हाँ जी उन्होंने मना किया है, तो उनका राइट है। बात यह।